नमस्ते सब श्रोताओं को। आज का आपका 175वें दिन का ईश्वरीय वरदान। इस वरदान में आगे बढ़ने से पहले हम इस लिंक पे जाएंगे जहाँ करके आप जाकर के योगासन, सोने की विधि, खान पान और वेट लॉस सब कुछ यहाँ देख सकते हैं। तो आगे बढ़ें। आज के 175वें दिन के ईश्वरीय वरदान में परमपिता परमात्मा हमें सिखाना चाहते हैं कि कैसे हम असली स्वरूप से सेवा करें, असली स्वरूप से हम पुरुषार्थ करें, नकली वाला नहीं, दिखावे वाला नहीं। तो देखें आज बाबा कहते क्या हैं। बाबा कहते हैं श्रेष्ठ तकदीर की स्मृति। परमात्मा हमारी तकदीर जगाने आए हैं। हम आत्माएं सोई हुई थी कुंभकर्ण की तरह, हमें जगाने आए हैं कि तुम एक आत्मा हो, तुम इस दुनिया में अपने कर्म अच्छे करने के लिए आए हो और फिर मुक्ति पाने के लिए आए हो। तो परमात्मा चाहते हैं कि हम मुक्ति पाएं, लेकिन मुक्ति पाने का रास्ता तो केवल परमपिता परमात्मा के पास है, मनुष्य आत्मा के पास में वो मुक्ति देने का रास्ता है ही नहीं। तो बाबा चाहते हैं, परमात्मा चाहते हैं, पिता चाहते हैं, परमेश्वर चाहते हैं कि हम सच्चे सच्चे बन करके रहें, लेकिन उसके लिए हम हैं कौन, थे कौन और हमें बनना क्या है, वो जब तक हमें याद नहीं रहेगा तब तक हम सत्यता के साथ रह नहीं पाएंगे, हम ढोंगी बन जाएंगे। तो परमात्मा हमें याद दिलाते हैं कि आप अनादि और आदि स्वरूप, अनादि में आप एक बिंदु आत्मा थे, आप एक प्रकाश थे, आपके पास शरीर नहीं था, कुछ नहीं था, आपके पास में धन दौलत नाम मान शान कुछ भी नहीं था। अगर आप उसकी स्मृति में रहोगे तो आप नम्र रहोगे, अगर आप उसकी स्मृति में रहोगे तो आप सबकी सेवा का सोचोगे, अगर आप उसकी स्मृति में रहोगे तो आपके अंदर अहंकार, क्रोध, ईर्ष्या, घृणा, नफरत नहीं आएगी। लेकिन यही चीज़ तो हम भूल जाते हैं। जब हम अपने आप को शरीर समझते हैं, हम छोटी छोटी बातों में फंसते हैं, लेन देन में फंसते हैं, मेरा तेरे में फंसते हैं, मैं ही सही वो सही नहीं, मैं ही राइट वो राइट नहीं, ये सारी चीज़ों में हम फंसते जाते हैं। तब हमारे अंदर घृणा आती है, क्रोध आता है, इरिटेशन होती है, फ्रस्ट्रेशन आती है। ये सब कारण है क्योंकि हम अपने अनादि स्वरूप को भूल जाते हैं। परमात्मा सदा अपने अनादि स्वरूप में रहते हैं, वो देहधारी नहीं बनते, इसलिए उनकी पूजा होती है, सब उनको पूजते हैं क्योंकि वो गुणवान हैं, गुणों के शक्तियों के भंडार हैं। तो परमात्मा चाहते हैं कि हम भी अपने गुणों को ना भूलें। हम कब भूल जाते हैं? जब हम अपने आप को देहधारी समझ करके छोटी बात में फंसते हैं। तो देखें बाबा आज विस्तार में क्या कहते हैं। श्रेष्ठ तकदीर की स्मृति द्वारा कि मैं तो परमात्मा का बच्चा हूँ और मैं आगे भविष्य में जाकर के देवी देवता धर्म की आत्मा बनने वाली हूँ आत्मा। तो ये जब तकदीर याद रहेगी, मैं परमात्मा का बच्चा और भविष्य में ऊंच पद पाने वाली आत्मा हूँ, तब जाकर के आपका पुरुषार्थ सच्चा रहेगा। अपने समर्थ स्वरूप में रहने वाले सूर्यवंशी पद के अधिकारी भवा। सूर्यवंशी और चंद्रवंशी हमने सुना ही होगा। सूर्यवंशी परमपिता परमात्मा को हम सूर्य कहते हैं।
तो उनको कभी कभी तो भक्ति में सूर्य देवता भी कहते हैं। परमात्मा कहते हैं मैं तो प्रकाश देता हूँ, ज्ञान रूपी प्रकाश, वो लाइट वाला प्रकाश नहीं, मैं ज्ञान का प्रकाश देता हूँ जिससे कि आपकी तकदीर ऊंची बनती है, ताकि आपके मन के अंदर प्रकाश है, आप समझो कि आप हो कौन, और आप ये छोटी छोटी बातों में, सांसारिक चीज़ों में फंसो मत, आप इससे ऊपर उठ जाओ और आगे बढ़ जाओ आप इन सारी चीज़ों से, और आपका मन ऊंचे कर्म करे, ऊंची सोच रखे, ऊंचे बोल रखे, ऊंचे कर्म। नहीं तो हम छोटी छोटी बातों में, घर गृहस्थी में फंस करके घर को चलाना, मैं ही राइट वो राइट, ये कैसे वो कैसे नहीं, ऐसे नहीं होना चाहिए वैसे होना चाहिए, हम छोटी छोटी बातों में जब फंस जाते हैं और हम उपराम नहीं हो पाते उन चीज़ों से, तो परमात्मा कहते हैं आप भूल जाते हो कि आपकी तकदीर क्या है, आप क्या बनने लायक हो, लेकिन आप वैसे काम करते हो जैसे कि एक बहुत ही अच्छा फ़ोन हो, लेकिन उसको हम यूज़ कर रहे हैं बहुत ही छोटे कामों के लिए। तो आप वो बहुत अच्छे फ़ोन हो, लेकिन आप अपने आप की कैपेसिटी और अपनी लिमिट को आप बिल्कुल लिमिटेड करके आप अपने को आगे बढ़ा नहीं पाते हो। तो परमात्मा हमें याद दिलाने आते हैं कि आप तो बहुत ही अच्छी आत्मा हो, बहुत ही शक्तिशाली आत्मा हो, आप पवित्र आत्मा, लेकिन आप अपने आप को आप बहुत ही कम पावर से चला रहे हो, अपनी क्षमता अनुसार नहीं चला रहे हो, आप अपने आप को आगे नहीं बढ़ा पा रहे हो, क्योंकि परमात्मा जानते कि हमारे अंदर क्या क्षमता है, तो इसलिए वो हमें याद दिलाते हैं। और जब हम मेडिटेट करते हैं तो हमें हमारी क्षमता पता चलती है, हमें आइडियाज़ आते हैं। जब हम आइडियाज़ आते हैं तो हमें महसूस होता है अरे मैं ये कर सकता हूँ, ये कर सकती हूँ। तो परमात्मा से जब हम मेडिटेशन में जुड़ते हैं तो हमें पता चलता है कि ये शक्तियाँ, ये आइडियाज़ तभी परमात्मा मुझे देंगे जब मेरे अंदर ये सब कुछ करने की ताकत या क्षमता होगी। लेकिन इंसान अपने आप को दुनियावी बातों में इतना फंसा के रखता है, दुनियावी चीज़ों में, लेन देन में फंसा के रखता है कि वो सीमित हो जाता है 5 तत्वों के लेन देन के साथ में, 5 तत्वों की प्राप्ति के सामने। तो परमात्मा फिर कहते हैं कि तुम इन चीज़ों से उठो कब? तुम 95% लोगों के जैसे सोचना कर शुरू कर दोगे तो तुम वो 5% वाले मेरे साथ जुड़ने वाले अर्जुन और पांडव कैसे बनोगे, जिन्होंने दुनिया में कुछ परिवर्तन लाया था, अपने जीवन को परिवर्तन करके सत्यता के मार्ग पर आगे बढ़े थे। तो ये स्मृति दिलाने आए हैं परमात्मा हमें। बाबा कहते हैं विस्तार में, जो अपनी श्रेष्ठ तकदीर को सदा स्मृति में रखते हैं कि मैं किसका बच्चा हूं और मैं भविष्य में अगले जन्म में सतयुग जब इस दुनिया में स्टार्ट होगा, कलयुग जब खत्म होगा, विनाश होगा, तब मैं क्या बनूंगी आत्मा। तो परमात्मा कहते हैं कि उसको याद रखो, तुम क्या बनने के लिए आए हो, मैं तुम्हें याद दिलाने आया तुम कौन सी बैटरी हो, तुम कौन सा फोन हो, हाई क्वालिटी वाले हो तुम। तो परमात्मा कहते हैं जो अपनी श्रेष्ठ तकदीर को सदा स्मृति में रखते हैं वे समर्थ स्वरूप में रहते हैं, वो हमेशा कैपेबल रहते हैं हर कार्य में आगे बढ़ने के। उन्हें सदा अपना अनादि असली स्वरूप स्मृति में रहता है।
उन्हें याद रहता है कि मैं तो वो पूर्वज आत्मा हूँ, मैं तो सबसे ऊंची आत्मा हूँ, मुझे सबका कल्याण करना है और अपना भी कल्याण करना है। तो अपने ऊपर अटेंशन रहता है कि मुझे चलना कैसे है, सोचना कैसे है, बोलना कैसे है। नहीं तो अगर ये भूल गए तो हम साधारण स्वरूप से चलते हैं, साधारण लोगों जैसे कभी ईर्ष्या में आ गए, कभी घृणा में आ गए, कभी नफरत में आ गए, कभी jealousy में आ गए, ये सारी चीज़ों में हम फंसे रहते हैं दिन भर। परमात्मा कहते हैं भूलो मत, कभी नकली फेस धारण नहीं करते। नकली फेस मतलब कि हैं चलो ठीक है हम तो मेडिटेशन करते हैं, लेकिन बाहर से हम सबको दिखा रहे हैं कि हम बहुत खुश हैं, बहुत ही अच्छे हैं, लेकिन अंदर से इरिटेटेड है, फ्रस्ट्रेटेड है, संतुष्ट नहीं है। परमात्मा कहते हैं ये नकली फेस हो गया, वो धारण नहीं करते। तो परमात्मा कहते हैं कई बार माया नकली गुण और कर्तव्य का स्वरूप बना देती है। नकली गुण मतलब कि बाहर से मधुरता दिखा रहे हैं, बाहर से संतुष्टता दिखा रहे हैं, बाहर से हम नम्रता दिखा रहे हैं, लेकिन अंदर से है नहीं। तो बाहर से दिखा रहे हैं वो नकली स्वरूप गुणों का दिखा रहे हैं। परमात्मा कहते हैं वो ढोंगी नहीं। तो किसको क्रोधी, किसको लोभी, किसको क्रोधी बना देती है माया, किसको लोभी बना देती है माया। लोभ तो बहुत प्रकार के हो सकते हैं, मेरे को चाहिए, मेरे को क्यों नहीं दिया, मैंने इतना काम किया, मेरे को भी पूछना चाहिए था, मेरे से नहीं पूछा, ये कैसे हो सकता है। किसको दुखी, असंतुष्ट कि मैंने इतना किया, मैं इतना कर रहा हूँ, या मैं आगे क्यों नहीं बढ़ रहा हूँ, मैं उससे आगे क्यों नहीं बढ़ पा रहा हूँ, मेरे को उससे भी बेहतर करना है। परमात्मा कहते हैं तो आप दुखी हो जाते हो, आप संतुष्ट नहीं हो पाते जब आप कंपटीशन में आते हो। आप अपने ओरिजिनल स्वरूप, आप ओरिजिनली एक अलग आत्मा हो, उसको आप भूल जाते हो। आप अपने ऊपर फोकस नहीं करते, और के ऊपर फोकस करते हो। परमात्मा आपको बनाने क्या है उसके ऊपर फोकस नहीं करते, और क्या बन रहे हो उनके ऊपर फोकस करते हो, तो दुखी हो जाते हो। किसको अशांत बना देती है, शांति में नहीं रहने देती। लेकिन असली स्वरूप इन सब बातों से परे है। जो असली स्वरूप है वो दुनियावी प्राप्तियां, दुनियावी नाम मान शान, दुनियावी जो भी चीज़ें हैं उनसे परे है। क्योंकि आत्मा को तो कुछ नहीं चाहिए, चाहिए तो शरीर के लिए चाहिए होता सब कुछ, है ना। वो टैगलाइन मेरे ऊपर हो, वो मेरी नेम प्लेट हो, उसके नीचे मेरी क्वालिफिकेशंस लिखी हुई हो, ये सारी चीज़ों का अहंकार, ये सारी चीज़ों की प्राप्ति किसको चाहिए? आत्मा को नहीं चाहिए। आत्मा जब अपने आप को शरीर समझ लेती है और ये दुनियावी चीज़ों के पीछे पड़ती है, तब जाकर उसको ये सारी चीज़ें चाहिए होती हैं। तभी वो मुक्ति नहीं पा पाती, तभी वो दुखी होती है, कभी खुश कभी गम हो जाता है उसके जीवन में, तो अशांत हो जाती है, क्रोधी हो जाती है, अहंकारी हो जाती है। फिर बाबा कहते हैं जो बच्चे अपने असली स्वरूप में स्थित रहते हैं कि मैं एक आत्मा हूँ, मुझे दुनिया की चीज़ें नहीं चाहिए, मुझे नाम मानना चाहिए, मुझे अगर मुझे सेवा भी करनी है तो मुझे ये नहीं चाहिए कि लोग मुझे पहचाने, लोग मेरी वाह वाह करें, ये भी नहीं आ सकता, क्योंकि आप क्या हो, एक ओरिजिनली एक आत्मा हो। परमात्मा को कभी ये चीज़ आ सकती है मन में कि मेरा नाम हो, मेरे मान हो, मेरा शान हो, क्योंकि उनका शरीर नहीं है, उनको इस दुनिया से कुछ लेना देना नहीं है प्राप्तियों से।
तो इसलिए उनको नाम मान शान की जरूरत नहीं है। वो अगर ये नहीं कहते कि मेरे को नाम दो, मेरे को मान दो। हमें भी वैसा ही बनना है, लेकिन उसको बनने के लिए हमें अपना अनादि स्वरूप, अनादि मीन्स स्टार्टिंग में जब हम इस धरती पर नहीं आए थे, हम क्या थे? हम एक सिर्फ एक पॉइंट ऑफ लाइट, एक बिंदु थे, एक प्रकाश थे, एक ऊर्जा थे। फिर हम आत्मा ने शरीर में प्रवेश किया, तब जाके नाम चढ़ा, उसके बाद में पेरेंट्स का नाम चढ़ा, फिर फैमिली का नाम चढ़ा, फिर हमने आगे प्रोग्रेस करी, पढ़ाई लिखाई करी, उसकी प्राप्तियां हुई। हम उन सारी लेयर्स के साथ में भरते गए, भरते गए, भरते गए, भरते गए और हमने अपना जो असली स्वरूप है उसको हमने भूल दिया। जैसे कि एक हीरे के ऊपर मट्टी अगर जम जाए तो उसकी रोशनी खत्म हो जाती है, उसी प्रकार से हम हीरे रूपी आत्माओं के ऊपर ये शरीर और शरीर की प्राप्तियां, शरीर के स्वरूप एंड ऑल की मिट्टी चढ़ गई और हमारी रोशनी, हमारा प्रकाश घटता चला गया है। तो परमात्मा चाहते हैं हम इस रोशनी प्रकाश को फिर से जागृत करें, अपने अंदर की सारी कमी कमजोरियों को हटाएं, उस मट्टी को हटाएं। तो उसके लिए अपना अनादि स्वरूप जानना बहुत ज़रूरी है। तो बाबा कहते हैं जो बच्चे अपने असली स्वरूप में स्थित रहते हैं वह सूर्यवंशी पद के अधिकारी बन जाते हैं। वह भी सूर्य जैसे चमकते हैं, प्रकाश फेंकते हैं और वो सूर्य पद के अधिकारी बन जाते हैं। वो क्या पद है, वो कैसा पद है, इसके लिए तो आपको ब्रह्मा कुमारी में आकर के 7 डेज का कोर्स करना बहुत ज़रूरी है। तो आज का आपका दिन शुभ हो, आप सूर्यवंशी बन पाएं, मेरी ये शुभकामना, शुभ भावना है और आप सदा सुखी रहें और अंदर से और बाहर से भी एक समान रहें। ओम शांति।